Hair care में यूज़ होने वाली जितनी भी नेचुरल रेमेडीज़ होती हैं, इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो कि आपके बालों को, आपके स्कैल्प को पौष्टिकता देते हैं, न्यूट्रिशन देते हैं, ग्रोथ देते हैं। समझ में आया? और कुछ ऐसे होते हैं जो कि डायरेक्टली ग्रोथ नहीं देते हैं, लेकिन जो चीज़ें ग्रोथ रोक रही हैं, स्कैल्प को परेशान कर रही हैं, आपके you know किसी ना किसी फॉलिकल को किसी की तरह की टेंशन दे रखी है, इनहिबिटर हो रखे हैं, उनको हटा देते हैं और उनके हटने की वजह से आपको हेयर ग्रोथ मिलती है, आपका हेयर लॉस रुक जाता है। जब इन दोनों ही प्रकार की चीज़ों को आप सही संतुलन में, सही तरीके से अपने बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं, तब आपका स्कैल्प भी हेल्दी रहता है, आपके बाल भी हेल्दी रहते हैं, आपको ग्रोथ भी मिलती है, आपको हेयर रीग्रोथ भी मिलती है, हेयर लॉस से आपको छुटकारा मिल जाता है। आज मैं जो तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये ऐसे ही कुछ बहुत ही पावरफुल और बहुत ही अच्छे, बहुत ही खूबसूरत सा जो न्यूट्रिशन आपके बालों को मिलता है, जो ग्रोथ इनहिबिटर्स को रोका जाता है, इनका ब्लेंड है और ये आपको बहुत अच्छी स्कैल्प हेल्थ दे सकता है, हेयर लॉस रोक सकता है, hair growth, हेयर रीग्रोथ दे सकता है। जी हाँ, बस ऐसे ही ट्राई कीजिएगा जैसा मैं आपको बता रही हूँ और फिर देखिए क्या मैजिक आप अपने बालों के लिए कर लेते हैं। आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत है मेरे पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। After a very long time आज हम बालों के बारे में बात कर रहे हैं और one of its kind remedy मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो कि आपके बालों में ऐसी ग्रोथ देने वाला है कि आप बस खुश हो जाएंगे। वो जो ईयर एंड में आपके भैया की, दीदी की, फ्रेंड की शादी है, बस वहाँ पर आपको कोई भी नकली बन या नकली चोटी नहीं लगानी है। आपके अपने बाल इतने लंबे होंगे कि आप कोई भी हेयर स्टाइल बना पाएंगे। जस्ट जैसा मैं आपको बता रही हूँ एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो अवश्य सब्सक्राइब करना कंसिडर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरी फैमिली प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, बार बार याद दिला रही हूँ, प्लीज़ यार भूला मत करो। सबसे पहली चीज़ जो इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए आपको चाहिए वो है एक ब्लेंडिंग जार, जिसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच शैलेट्स। अब शैलेट्स के बारे में मैं इतनी सारी वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि ये बहुत अच्छा होता है आपके बालों के लिए, इससे निकलने वाला जो पिंक जूस होता है वो बहुत अच्छी ग्रोथ आपको देता है, this and that and every possible thing, और बहुत सारे लोगों को रिजल्ट्स मिले भी हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये डायरेक्टली हेयर ग्रोथ में हेल्प नहीं करता, ये कोई आपके हेयर फॉलिकल को कोई न्यूट्रिशन नहीं देता है। जी हाँ, ये आपके बालों, इसका जो सल्फर कंटेंट होता है वो आपके स्कैल्प में जितने भी ग्रोथ इनहिबिटर्स होते हैं जो बढ़ने नहीं देते हैं उनको हटा देता है, जिसकी वजह से आपको हेयर ग्रोथ मिलती है। तो अगर आपके घर के आसपास कोई साउथ इंडियन दुकान है जहाँ पर ये सांबर अनियन के नाम से मिलते हैं, तो आप उनको ट्राई कीजिए। हमारे आसपास यही छोटे वाले प्याज मिलते हैं तो हम यही यूज़ करते हैं, अदरवाइज शैलेट्स ओवल शेप होते हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्वाद, बहुत डिफरेंट स्वाद होता है इनका। तो अगर है आपके आसपास तो डेफिनेटली ट्राई कीजिए। आयुर्वेदा में ये मेडिसिन कहा जाता है, समझ में आई ना? तो मेडिसिन तो क्योर करता है, मेडिसिन कोई आपको सेहत थोड़ी ना देता है। तो बस ये मेडिसिन है आपके बालों के लिए।
तो ये आपने ले लिया अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच प्याज। अगर शैलेट्स हैं तो नथिंग लाइक इट, अदरवाइज जो प्याज घर में अवेलेबल है वो आप यहाँ ले सकते हैं। इसके बाद सेकेंड इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है हैंडफुल ऑफ कड़ी पत्ता, करी लीव्स जिसको हम कहते हैं। कड़ी पत्ता एक न्यूट्रिशन है, अभी मैंने आपको बताया अनियन में न्यूट्रिशन नहीं था लेकिन वो ग्रोथ इनहिबिटर्स को रोकता है। कड़ी पत्ता साक्षात न्यूट्रिशन है, इसके अंदर इतना सारा iron, vitamin B, vitamin C होता है। इसीलिए सुबह उठते ही अगर आप इसको खा लेते हैं ना तो शायद आपको ये करना भी ना पड़े पूरी की पूरी रेमेडी। सिर्फ सुबह उठ के इसको अच्छे से च्यू कीजिए, इसका जूस गल्प कर लीजिए। फाइबर नहीं खाना चाहते हैं तो थूक दीजिए, अदरवाइज वो भी आप खा सकते हैं। इट्स दैट पावरफुल. और इसके अंदर इतने प्यारे न्यूट्रिएंट्स हैं कि जो कि हेयर ग्रोथ को इमीडिएटली इंस्टिगेट कर देते हैं। इमीडिएट आपके जो हेयर फॉलिकल बहुत कमज़ोर हैं, जो बढ़ना नहीं चाह रहे हैं या बढ़ नहीं पा रहे हैं, उनको ये हेल्प करता है। तो हैंडफुल ऑफ करी लीव्स आपने यहाँ ले लिया है। तीसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है भीगे हुए मेथी दाना। आप रात को मेथी दाना भिगा दीजिए एक चम्मच एक कटोरी में, और नेक्स्ट डे मॉर्निंग वो हल्के से फूल जाते हैं और थोड़े से you know easy to grind हो जाते हैं। इसको आप ले लेंगे एक चम्मच सीड्स को और इसमें ले लेंगे। अब मेथी दाना इतना स्टिकी होता है, सब जानते हैं जिन्होंने ट्राई किया है। ये भी कोई न्यूट्रिशन आपके बालों को नहीं देता है, लेकिन अगर आपके स्कैल्प पर डैंड्रफ है, इची स्कैल्प है, किसी भी तरह का microbial you know fungal infection, bacterial infection है, कोई भी इचनेस आपके स्कैल्प पर है, उसको ये एड्रेस कर सकता है। जी हाँ, इतना पावरफुल ये होता है। और जो शाइन ये आपके हेयर शाफ्ट्स को देता है, इसके लिए तो मुझे कुछ बोलना ही नहीं है, फैमिली नीचे लिख के बता सकती है कि शाफ्ट्स पर अगर आपने मेथी दाना का पेस्ट लगा लिया तो कमाल हो जाता है। ये आपके बालों को इतनी शाइन देता है कि वो मिरर इमेज जैसे you know shine करते हैं, इतनी रिफ्लेक्शन आपके बालों में आ जाती है। तो यहाँ पर आपने एक चम्मच मेथी दाना ले लेना है। चौथा इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है एक चम्मच कलौंजी, जिसको आप नाइजेला सीड्स या ब्लैक क्यूमिन के नाम से भी जानते हैं। इसके अंदर जो पौष्टिकता होती है, मतलब न्यूट्रिशन होता है, वो तो शायद ही किसी चीज़ में होता है। ये आपके बॉडी के हर चीज़ का क्योर है। इट कुड बी जस्ट आप इसको ग्राइंड करके you know अपनी ओवरऑल हेल्थ के लिए च्यवनप्राश की तरह ले सकते हैं। ये इतना पावरफुल है। इसको भी हम यहाँ पर एक चम्मच ले लेंगे। आप चाहें तो इसे सोक कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली भी इसमें ले सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। इसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली दो चम्मच नारियल का तेल। अगर आपके पास virgin coconut oil cold pressed है तो बहुत ही बढ़िया, नहीं है तो जो अवेलेबल है आप वो ले लीजिए और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। जब ये ग्राइंड हो जाएगा तो कुछ ऐसा सा पेस्ट आपको मिलेगा, बहुत ही स्लिपरी सा पेस्ट होगा। इसके बाद आपको लेना है आपका अगला इंग्रेडिएंट जो कि आपके बालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड दैट इज़ लोहे की कढ़ाई। जी हाँ, इसी कढ़ाई में जब आप काम करेंगे ना तो लोहे के तत्व आपके तेल में भी आ जाएंगे और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। वो लोग जो इस पर विश्वास नहीं कर पाते हैं कि भाई जिस चीज़ पे खाना बनता है उसके तत्व भी खाने में आते हैं, वो लोग थोड़ी सी पढ़ाई और कीजिए। It is very much there, ये प्रूव किया जा चुका है। क्यों कहा जाता है कि एल्यूमिनियम के बर्तन हटा दीजिए? क्योंकि एल्यूमिनियम कंटेंट आपकी ब्लड में आ जाता है। It is very much there. तो ऐसे ही जब आप ऑयल प्रिपेयर कर रहे हैं, लोहे की कढ़ाई में कर रहे हैं, तो लोहे के तत्व भी आपके तेल में आते हैं, जिनको आप टॉपिकली जब अप्लाई करते हैं तो वो बेहतर रिजल्ट्स आपको देते हैं, क्योंकि आप डायरेक्टली जो भी प्रॉब्लम है उसको एड्रेस कर रहे हैं। तो जैसे ही आपकी लोहे की कढ़ाई हल्की सी गर्म हो जाए, इसमें आपको लेना है आपका बेस ऑयल, जिसके अंदर हमें सारी की सारी इन्फ्यूजन्स करनी है, जो कि मैं अब आपको विकल्प दे रही हूँ। सबसे पहले हो सकता है coconut oil. Coconut oil comedogenic होता है, यानी कि आपके बालों, जो आपके स्कैल्प के पोर्स हैं, उनमें डिपॉजिट हो सकता है। ये सबके लिए नहीं सूटेबल, मतलब सबके लिए नहीं जाता ये चीज़। कई लोग जिनकी सेंसिटिव स्किन है, कोई ना कोई परेशानी रहती है, उनके लिए ये पॉइंट्स कंसिडर किए जाते हैं। अदरवाइज आधी से ज़्यादा दुनिया कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही है। कमेडोजेनिक है और नहीं है, इस चीज़ की डिस्कशन भी नहीं होती है। It is that suitable to so many people. लेकिन हाँ, जिनका सेंसिटिव स्किन है, कोई ना कोई परेशानी रहती है, उनको ये बातें कंसिडर करनी चाहिए। अगर आपको you know scalp में खुजली रहती है या कोई ना कोई परेशानी, स्कैल्प इची रहता है, तो आप कोकोनट ऑयल मत यूज़ कीजिए। आई वुड सजेस्ट आप यूज़ कर सकते हैं ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल से ज़्यादा पेनिट्रेटिंग कोई ऑयल है ही नहीं, मतलब ये कितनी सतह नीचे जा सकता है, आपकी हड्डियों तक पहुंच जाता है, इतना पेनिट्रेट करता है। अदरवाइज आप यूज़ कर सकते हैं सेसमे ऑयल, जिसको तिल का तेल कहते हैं। आयुर्वेदा में इसी को बेस लेने के लिए कहा गया है। आप कोई भी इन्फ्यूजन करें, सेसमे ऑयल स्किन के इश्यूज़ को बहुत आसानी से फिक्स कर सकता है, बालों के इशू को आसानी से फिक्स कर सकता है। लेकिन ये थोड़ा सा थिक होता है, मतलब थोड़ा सा कंसिस्टेंसी इसकी बहुत you know ऐसी होती है कि लगा के पसीने आने लग जाते हैं, इतना गर्म होता है तो, लेकिन बहुत न्यूट्रिटिव है। अब आपके ऊपर है आप इन तीनों में से किस विकल्प को चूज़ करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर दो कप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल किया है because I am comfortable with a lighter oil. और जब आपका ये ऑयल हल्का सा गुनगुना हो जाए, आप चेक कर सकते हैं हाथ लगा के, तब आपने जो पेस्ट बनाया था वो आप इसमें इंट्रोड्यूस कर देंगे और हल्का हल्का स्टर करेंगे। अब हमें चीज़ों को जलाना नहीं होता। जब भी ऑयल इन्फ्यूजन करते हैं, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो चीज़ों को जला देते हैं। जलाने से उनका जो अल्टीमेट जो हम चाहते हैं ना उसमें से, वो तो आपने फुका ही दिया। तो आपको कम्प्लीटली जलाना नहीं है। अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू टेन मिनट्स, अगर आपकी आंच बहुत ही कम है तो आप फिफ्टीन मिनट्स तक भी रख सकते हैं। याद रखिएगा जो पेस्ट है वो फुकना नहीं चाहिए, you know हल्का सा brownish is fine, not more than that. अच्छे से इसको आप टॉस कर लीजिए टेन फिफ्टीन मिनट्स और उसके बाद आप इसको छान कर एक ग्लास कंटेनर में प्रेफरेबली ले लीजिए। Plastic I will never say. अगर आपके पास कंटेनर नहीं है तो जस्ट डोंट वरी, इसको ठंडा होने दीजिए, फिर आप किसी प्लास्टिक कंटेनर में डालिए। अगर रखना ही है प्लास्टिक में, मतलब कोई चॉइस ही नहीं आपके पास, तब की मैं बात बता रही हूँ। जब आप इसको छान लेंगे तो ऐसा प्यारा सा कलर इसका आ जाता है। इसके बाद आप इसको इमीडिएटली लगाना स्टार्ट कर दीजिए। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम सन इन्फ्यूजन में रखें, ये करें वो करें। देखिए यहाँ पर हमने इंग्रेडिएंट्स डायरेक्टली नहीं डाले, डायरेक्टली डालते हैं तो हम वी मेक श्योर कि सारा मॉइस्चर उड़ गया है, फिर आप उसको कितने भी टाइम के लिए रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
क्योंकि ये पूरी तरह से इसका वाटर कंटेंट नहीं गया था तो ये तेल ख़राब भी हो सकता है, है ना। तो हम क्या करेंगे, आज से इसको स्टार्ट कर, कर देंगे लगाना, एप्लीकेशन करना। दो कप ऑयल है, ज़्यादा लंबा नहीं चलेगा, तो दो से तीन हफ्ते जितना भी आपका चलता है, एवरी वॉश से पहले जम के चंपी कीजिए पूरे स्कैल्प पे, पूरी लेंथ पर, एंड लेट इट बी। चाहे तो कवर करके भी रख सकते हैं, हॉट टाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, सूट योर सेल्फ। वो हम चाहते हैं कि ये पेनिट्रेट करे अंदर, हमारे स्कैल्प को मिले वो न्यूट्रिशन जो हम देना चाहते हैं। और उसके बाद आप हेड वॉश कर देंगे जैसे आप नॉर्मली करते हैं। करते रहिए जब तक ये ऑयल फिनिश ना हो जाए। जब आपका ऑयल फिनिश हो जाए तब आप देखिए आपका हेयर लॉस कम हो जाएगा। I am very positive. आपका जो हेयर रीग्रोथ आप देख रहे थे हेयर लॉस के बाद, वो होना स्टार्ट हो जाएगा, छोटे छोटे बालों की ग्रोथ आनी स्टार्ट हो जाएगी and obviously you will be very happy. जो कोई भी इस ऑयल को प्रिपेयर कर रहा है अपने हेयर लॉस को कंट्रोल करने के लिए, let me tell you very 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 clearly कि हेयर लॉस टॉपिकल एप्लीकेशन से टेम्प्रेरी रुकता है। जब तक आप मेन कॉज को एड्रेस नहीं करेंगे वो फिर से होने लग जाएगा। इसीलिए करी लीव्स खाते रहिए। मैं हमेशा बोलती हूँ करी लीव्स में इतने सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं कि आपका जो जो भी डेफिशिएंसी की वजह से हेयर लॉस हो रही है वो एड्रेस होना स्टार्ट हो जाता है। तो अच्छा खान पान बहुत आवश्यक है, अच्छे से बैलेंस डाइट लेना आवश्यक है, और फिर ये टॉपिकल एप्लीकेशन आपके लिए कमाल तो करने ही वाला है। जब ये कमाल आपके साथ हो जाए तो वापस आके हमारे साथ इस वीडियो पर अवश्य लिखेगा कि भाई हमारे साथ तो मैजिक हो गया। Thank you from the bottom of my heart to all those people जो तीन तीन चार चार महीने रेमेडीज़ करके और फिर वापस आकर लिखते हैं कि प्रेरणा मैजिक हो गया। आपको नहीं पता है कि आपका वो सिंपल सा जो मैसेज होता है वो मेरे लिए कितना पावरफुल होता है। मैं I really get so excited कि yes people are believing and they are trying it for themselves. ये अलग एनर्जी है मेरे लिए। तो प्लीज़ वापस आकर अवश्य लिखा कीजिए कि आपके लिए किस रेमेडी ने कितना पावरफुल काम किया। I would love to hear from all of you. आशा करती हूँ आपको ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो give it a thumbs up. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical. Till then take really good care of yourself and know for sure I love you.